गुड मॉर्निंग बच्चों, सॉरी गुड इवनिंग बच्चों। और ये गुड मॉर्निंग बोलते बोलते EDITORIAL में आदत हो गई है, ये शाम को आपको मेरा गुड इवनिंग, ठीक है। ये SUBJECT VERB AGREEMENT के EXERCISE_SET_4 के साथ मैं आपके सामने प्रेजेंट हूँ। और मैं आगे बढ़ूँ उसके पहले मैं एक राय लेना चाहूँगा आप बच्चों से कि क्या इस आज जैसे सेक्शन ये लास्ट है मेरा सेट नंबर 4 आपका SUBJECT VERB AGREEMENT का, तो क्या इसके बाद मैं एक ऐसी क्लास चलाऊं जिसमें आपकी एक ऐसी समस्या दूर की जाए जो समस्या अक्सर आप फील करते हैं जब भी आप किसी से चैटिंग करते हैं, जब भी आपको इंग्लिश में बोलना होता है, जब भी आप कहीं किसी को व्हाट्सएप पे या फिर फेसबुक पे कुछ लिखना होता है, तो आप एक इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स से ग्रस्त हो जाते हैं because you are not able to write in English, क्योंकि आप इंग्लिश में लिख नहीं पाते हैं तो आप कहीं ना कहीं आपके अंदर एक हीनता की भावना आती है कि हे मैं नहीं लिख पाता हूँ, इंग्लिश हम नहीं बोल पाते हैं। तो एक ऐसी क्लास जिसमें आपकी छोटी-छोटी इन समस्याओं का समाधान हो कि हम किसी से अगर बात करें, अगर हम किसी से बात करें तो जो हम सोचते हैं उसे इंग्लिश में कैसे कन्वर्ट करके हम लिख सकें। तो एक ऐसी क्लास जो 7 बजे से इसी स्लॉट पे शुरू हो और फिर उसमें आपको spoken English with translation in chatting इस तरीके के आपके कॉन्सेप्ट के साथ आपको पढ़ाया जाए ताकि आपकी छोटी-छोटी समस्याओं से आप मुक्त हो और एक प्रकार की जो इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स मैंने नाम दिया, मीन्स हीनता की भावना, इस भावना से भी आप क्या हो सके, मुक्त हो सके। ठीक है, अपनी राय जरूर दीजिएगा। और यहां SUBJECT VERB AGREEMENT के चौथे सेट पर हम बढ़ते हैं जो हमारा लास्ट सेट है और इसका पहला क्वेश्चन आपके सामने देखें, आप बोलें क्या गलत है इस क्वेश्चन में। देख लें बच्चों क्वेश्चन को अच्छी तरीके से और फिर आगे बढ़ें। क्वेश्चन जैसा कि आप देख रहे होंगे, करें in spite of the best governmental efforts, यानी सबसे अच्छे सरकारी प्रयासों के इन स्पाइट ऑफ, ये तो सही है, के बावजूद emission of green house gases and, ये एंड होगा बच्चों यहां पे एंड रहेगा, and noxious chemicals, chemicals, noxious means समझते होंगे जहरीले, मीन्स विषैले, यानी जो एमिशन होता है यानी जो उत्सर्जन होता है of green house gases, green house gases का एंड नॉक्सस केमिकल्स और उन विषैले रसायनों का रिमेन, वो emission remain a cause of worry, वो कहीं ना कहीं हमारी चिंता का कारण रिमेन बना रहता है। क्या गलत है?
क्या यहाँ कोई गलती है? In spite of the best governmental efforts, efforts noun है तो उसके पहले गवर्नमेंटल सही है, ADJECTIVE है। इस ADJECTIVE को बेस्ट के द्वारा आपने सुपरलेटिव डिग्री का यूज किया और द मॉडिफायर उसके पहले आपने सही लगाया, बिल्कुल सही। इसके बाद आपकी क्लास यहां से शुरू होती है जिसका SUBJECT क्या है? एमिशन। क्यों? क्योंकि प्रीपोजिशन के पहले ही आपका SUBJECT होगा। ये SUBJECT है। अब इसके बाद बच्चों कौन से नाउन्स प्रोनाउंस है, इनका कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। अब आपको फर्क नहीं पड़ना चाहिए कि ग्रीन हाउस गैसेस है तो क्या है, एंड नॉक्सस केमिकल्स है तो क्या है। आपकी जो VERB रिमेन है, ये VERB किससे प्रभावित होगी, किसके AGREEMENT में होगी? एमिशन के। तो एमिशन तो सिंगुलर SUBJECT है, अगर सिंगुलर SUBJECT है तो VERB भी क्या होनी चाहिए? सिंगुलर होनी चाहिए। यानी एमिशन अगर आपका है तो इसके साथ क्या होना चाहिए था? रिमेन्स होना चाहिए। लेकिन लिखा क्या है गया है, देखिए बड़े बड़े अक्षरों में क्या लिखा है? रिमेन, यानी ये SUBJECT VERB AGREEMENT का पालन नहीं हो रहा है। यानी ये जो आपका डी पोर्शन है, ये पोर्शन क्या है आपका गलत है। यानी रिमेन में क्या जुड़ जाएगा? एस। क्यों? क्योंकि SUBJECT आपका क्या है? सिंगुलर है। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ। ये है आपका हिज कमेंट्स, उसके जो कमेंट्स हैं केम आए, यानी उसके जवाब आए, उसकी टिप्पणियां आई। After the research group said, कब आए? जब रिसर्च ग्रुप ने कहा दैट कि इट्स, यहां इट्स बना ले, इट्स कंज्यूमर कॉन्फिडेंस इंडेक्स, कि इसके उपभोक्ताओं का जो कॉन्फिडेंस इंडेक्स है, यानी विश्वास की जो इंडेक्स है, सूची कह सकते हैं आप, were to its lowest level, वो इंडेक्स अपनी निम्नतम सीमा तक था। तो हिज कमेंट्स केम, यहां कोई गलती, पास्ट इंडेफिनिट सही है। After the research group said, होनी चाहिए गलती बच्चों यहां, आफ्टर के बाद पास्ट परफेक्ट होना चाहिए जैसा हम लोग पढ़ते हैं, लेकिन अगर एक घटना के तुरंत बाद दूसरा कार्य हुआ है तो आप इसे सेकेंडरी एरर के रूप में रखेंगे। क्यों? क्योंकि आपके पास एक ऐसी प्राइमरी एरर है जिसको आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं। कौन सी प्राइमरी एरर है? देखें दैट, तो उन्होंने क्या कहा कि इट्स कंज्यूमर कॉन्फिडेंस इंडेक्स, कि इनका जो कंज्यूमर कॉन्फिडेंस इंडेक्स है, ये इंडेक्स सिंगुलर है या प्लूरल? ये इंडेक्स क्या है? सिंगुलर है SUBJECT के रूप में, तो और VERB आपने क्या ले लिया? प्लूरल ले लिया। ये AGREEMENT कैसे हो जाएगा? एसएस के साथ तो एसवी होना चाहिए था ना, यानी यहां वर नहीं होगा, इंडेक्स के अनुसार क्या हो जाएगा बच्चों?
वाज हो जाएगा, ये हो जाएगा। यानी ये आपका पोर्शन जो सी पोर्शन है वो गलत आपका है, जिसमें वर नहीं वाज होगा। अब आपके पास दो गलतियाँ हुई, एक वर की गलती और एक यहाँ हैड होना चाहिए था। लेकिन ये चलेगा अगर एक घटना तुरंत दूसरी घटना के बाद हुई हो तो फिर यहाँ ये नहीं चलेगा कि आप इंडेक्स के साथ वर लगा लें। इसलिए इस प्राइमरी एरर को आपको देखना होगा, न कि इस सेकेंडरी एरर को, ठीक है। चलिए थर्ड क्वेश्चन पे आते हैं। The act will be passed, कौन सी वॉइस है बच्चों? ये पैसिव वॉइस है, कोई दिक्कत नहीं। The act will be passed, यानी ये एक्ट जो है पास हो जाएगा विद अ कंफर्टेबल मेजॉरिटी, यानी ठीक ठाक बहुमत के साथ। मेजॉरिटी सिंगुलर है तो ए इसके पहले लगा हुआ है ADJECTIVE से पहले। इफ कैसे पास हो जाएगा? यदि all the partisans of her group, यदि उसके ग्रुप के सभी पार्टीशन, सभी जो पक्ष हैं, फेवर्स इट, क्या करते हैं इसका समर्थन करते हो। मैंने कई बार के बच्चों, ऑफ के बाद आपका कभी SUBJECT नहीं आएगा, ठीक है, प्रीपोजिशन के बाद नहीं आएगा, प्रीपोजिशन से पहले आएगा। क्या लिखा है प्रीपोजिशन से पहले? इफ ऑल द पार्टीशंस, ये सिंगुलर है या plural? All the partition singular है या प्लूरल? प्लूरल है ना, तो आपकी VERB भी क्या होगी? प्लूरल होगी। ध्यान देखें प्लूरल है क्या, ये प्लूरल है क्या VERB आपकी? फेवर्स इट नहीं है, यहां क्या हो जाएगा? प्लूरल बना लें, फेवर हो जाएगा, ठीक है, यानी यहां डी पोर्शन में आपकी एरर मानी जाएगी। चलिए फोर्थ क्वेश्चन पे आ गए हम लोग। My elder sister and I am interested in painting, यानी मैं, मेरी बड़ी बहन और मैं पेंटिंग में इंटरेस्टेड हैं, एंड और देयरफॉर इसलिए have joined the coaching classes, इसलिए हमने कोचिंग क्लासेस ज्वाइन कर ली हैं। किन्होंने ज्वाइन कर ली हैं? मेरी बड़ी बहन ने और मैंने। कितने सब्जेक्ट्स हो गए? दो। जब दो सब्जेक्ट्स हैं तो एंड के साथ हैव तो सही होगा आपका, हैव के साथ VERB की थर्ड फॉर्म भी सही है और द कोचिंग क्लासेस भी सही है, ठीक है, अलग अलग क्लासेस उन्होंने ज्वाइन की। अब यहां पे देखें my elder sister and I, ये आपका माई एल्डर सिस्टर एक SUBJECT हो गया आपका, ठीक है, और फिर आपने किससे जोड़ा? एंड से, और फिर आपका एक और SUBJECT आई हो गया। ये दो सब्जेक्ट्स आपने एंड से जोड़े, ठीक है। अगर दो सब्जेक्ट्स हुए तो VERB क्या होंगे आपकी, अगर अलग-अलग हैं तो प्लूरल होगी। तो आप यहीं पे देख लेना, क्या आपने प्लूरल VERB ली है क्या? आपने आई के अनुसार तो एम ले लिया, नहीं भूल गए केवल मैं ही नहीं हूं, मेरी बड़ी बहन भी है, दो लोग हैं, तो दो लोगों के लिए एम नहीं होगा, क्या हो जाएगा यहां पे? आर हो जाएगा। समझ गए होंगे, ठीक है।
चलिए ध्यान रखिएगा, इंटरेस्टेड इन समथिंग होता है बच्चों, तो ये सही है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिफ्थ क्वेश्चन हमारे पास है, इट इज अनफॉर्चुनेट, ये दुर्भाग्यपूर्ण है, सही है, इट इज बी के साथ ADJECTIVE आया है, ये दुर्भाग्यपूर्ण है, बट लेकिन स्टिल फिर भी, यहाँ स्टिल का मतलब फिर भी, और रियलिटी फिर भी क्या है, एक वास्तविकता है। कौन सी वास्तविकता? दैट की पॉवर्टी एंड डेवलपमेंट, कि गरीबी और डेवलपमेंट मीन्स विकास, यानी पॉवर्टी हमारा क्या हो गया, एक SUBJECT हो गया, इसे किससे जोड़ा आपने, एंड से, फिर डेवलपमेंट एक SUBJECT हो गया, दो सिंगुलर सब्जेक्ट्स को आपने किससे जोड़ा, एंड से जोड़ा। तो अगर दो अलग अलग, पॉवर्टी अलग है, डेवलपमेंट अलग है, एक तो हो नहीं सकते हैं कभी, तो अगर दो अलग अलग सब्जेक्ट्स को आपने एंड से जोड़ा तो आपकी VERB क्या होनी चाहिए, प्लूरल VERB होनी चाहिए। क्या प्लूरल VERB है आपकी? है, गोज नहीं है। यहां क्या होना चाहिए आपके पास, गोज के स्थान पे क्या होना चाहिए, गो होना चाहिए, अर्थात आपके सी पोर्शन में क्या है, एरर है आपकी, ठीक है। चलिए समझ गए होंगे, नहीं समझे होंगे कमेंट्स में जरूर बताइएगा जिस क्वेश्चन में आपकी प्रॉब्लम आए। सिक्स्थ क्वेश्चन हमारे सामने है, देख लें, बिल्कुल इजी क्वेश्चन होना चाहिए, जिस लेवल पे आप हैं बच्चों आसान होना चाहिए आपको। द आर्टिस्ट एंड राइटर, जो बच्चे ये सब क्वेश्चंस नहीं समझ पा रहे हैं, बिल्कुल नहीं समझ पा रहे हैं, वो बच्चे मेरा जो आठ सेगमेंट्स में मैंने आठ पार्ट्स में SUBJECT VERB AGREEMENT के सारे रूल्स जो करीब हैं सब वो मैंने वहां समझाए हुए, सब करीब करीब समझाए हुए हैं, आप उन्हें अच्छे से पढ़ लें और ये क्वेश्चंस आपके लिए आसान हो जाएंगे, ठीक है। लेकिन अच्छे से पढ़ेंगे बच्चों तब। तो the artist and writer has died, has लगेगा क्या यहां पे बच्चों, हैज लगेगा क्या? लगेगा, बिल्कुल लगेगा। क्यों लगेगा? क्योंकि आपने एक NOUN आर्टिस्ट लिया, एक NOUN राइटर लिया और इन्हें किससे जोड़ा, एंड से, दोनों सिंगुलर हैं। लेकिन आप भूल गए कि आपने केवल आर्टिस्ट के पहले द रखा और राइटर के पहले द रखना भूल गए आप, और इससे हुआ क्या, दोनों मिलकर के क्या हो गए, एक हो गए। और जब आर्टिस्ट और राइटर दोनों मिलकर के एक हो गए आपकी छोटी सी गलती के कारण, तो फिर इस गलती का भुगतान तो करना पड़ेगा ना। जब ये दोनों एक हो गए तो इनकी VERB भी क्या होगी, एक ही होगी, अर्थात क्या होगी, सिंगुलर होगी। और अगर VERB सिंगुलर होगी तो फिर ऑलरेडी हैज ही तो है, यानी यहां पे क्या हो जाएगा, नो एरर, कोई गलती नहीं, वाक्य क्या है बिल्कुल आपका सही यहां पे, ठीक।
चलिए बच्चों ये नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सेवेंथ क्वेश्चन पे आ गए हम लोग। आई, मैं, एंड नॉट यू, आप नहीं, are responsible for this guilt, यानी इस अपराध के लिए, इस दोष के लिए मैं, मतलब आप नहीं, मैं दोषी हूं। बच्चों ध्यान रखिएगा एक चीज जो मैं आपको समझा, जो बच्चे मॉडरेट लेवल पे है, कभी भी अगर आपको विद लगे, विद मिले, एलांग विद मिले, या टुगेदर विद मिले, या बिसाइड्स मिले, या एज वेल एज मिले, या लाइक मिले, या नॉर्मली बट मिले, या रेदर देन मिले, या in addition a in addition to मिले, या इन कंपैरिजन टू मिले, या लेड बाय मिले, या गवर्न्ड बाय मिले, या ऊपर लिख दे रहे हैं कॉल्ड बाय मिले, या ऑर्गेनाइज्ड बाय मिले, या अकंपनीड बाय मिले, इन सभी शब्दों के साथ जो नाउन्स जुड़े हुए देखें आप, उन्हें पहले पढ़ने का तरीका सीख लें। और ये भी बच्चों एंड नॉट मैंने नहीं लिखा, एंड नॉट मिले, ठीक है। अगर ये शब्द मिले तो आप ऐसे ना पढ़ें आई एंड नॉट यू, उल्टा पढ़ें यू एंड नॉट आई, ये यानी एंड नॉट यू, आप नहीं, आई मैं, ऐसे पढ़ें बच्चों, यानी एंड नॉट यू, आप नहीं, मैं, और तब देखिए आसान हो जाएगा, आई के साथ आर कैसे आ जाएगा, तब आपके लिए आसान हो जाएगा। यानी आई के साथ क्या हो जाएगा यहाँ पे आर। सारे वर्ड्स बच्चों देख लीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले लें, या मैंने दूसरे सेगमेंट में भी पढ़ाया हुआ था इसे, वहां भी देख लीजिएगा, लिखा था मैंने, तो वहां से आप देख सकते हैं, ठीक है। इन सारे शब्दों को उल्टा पढ़ें, जैसे आपने लिखा my mother like my brothers are going. अब ऐसा देख के लगेगा माय ब्रदर्स है तो आर सही हो जाएगा, लेकिन उल्टा पढ़ के देखें तो आपके लिए आसान हो जाएगा। यानी my brothers like, like my brothers, यानी मेरे भाइयों की तरह माय मदर, अब आर गोइंग लेंगे क्या आप? नहीं लेंगे, इसलिए आपके लिए आसान होगा। और एक चीज और, इन सारे शब्दों के साथ जो अभी मैंने लिखे थे उनके साथ हमेशा इन शब्दों के पहले जो NOUN है उनके अनुसार VERB सेट करिए। तो आप माय मदर के अनुसार आप लेंगे अगर आर तो कैसे होगा बच्चों, क्या हो जाएगा? इज। तो फिर ये वाक्य देखें, अब आप समझ गए होंगे। एंड नॉट यू, आप नहीं, आई, तो आई के साथ आर नहीं आएगा, क्या हो जाएगा? एम हो जाएगा, ठीक है। यानी कभी भी अगर एंड नॉट वगैरह है तो पहले वाले SUBJECT के अनुसार चले, ना कि बाद वाला। और पढ़ने में बाद वाले को पहले पढ़ लें पूरा और फिर पहले वाला SUBJECT पढ़ेंगे तो आसान होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए ये भी कर लेंगे अब आप। You rather than your brother has done this arduous task. Arduous task में ये कठिन कार्य, ठीक है। अब ऐसे पढ़ें, जैसे आपने रेदर देन देखा ना, तो इसके बाद वाला जो पोर्शन NOUN है वो आप पहले पढ़ लें। यानी रेदर देन योर ब्रदर, यानी आपके भाई की अपेक्षा यू। अब यू के साथ देखें क्या हैज आएगा, क्या कभी नहीं आएगा, नॉर्मल ग्रामेटिकल सेंस में तो कभी नहीं आएगा ना। तो फिर यू है अगर यहां पे तो हैज है दिया गया VERB के रूप में, गलत है, क्या हो जाएगा यहां पे? हैव हो जाएगा। तो हो जाएगा you rather than your brother have done this arduous task हो जाएगा, ठीक है। समझ रहे होंगे आप, नहीं समझ पाए बिल्कुल बताइएगा आप। चलिए नेक्स्ट आपका रूल है आपका, not only the student but also his teachers are very responsible in the class. बोले बच्चों क्या गलत है यहां पे, जब तक आप सोचें मैं यहां लिख रहा हूं। Not only but also either dot dot are, neither dot dot nor, whether dot dot are, या केवल भी आर हो। तो आपको याद होगा इनमें जो हमारे पास पास वाला SUBJECT होता है उसके अनुसार चलते हैं, VERB उसी के अनुसार लेते हैं। तो VERB है कहां हमारे पास, यहां है ना आर, तो ये पास वाले SUBJECT के अनुसार चलेंगे। तो आर किसके पास है, हिज टीचर्स। तो हिज टीचर्स के साथ अगर है आर तो कैसे गलत हो जाएगा, क्योंकि हिज टीचर्स प्लूरल है तो आर ऑलरेडी क्या है, प्लूरल है, अर्थात इस वाक्य में क्या हो जाएगा, नो एरर, कोई एरर नहीं आपका है, वाक्य क्या है, बिल्कुल सही है। ये रूल याद कर लें कि इनमें हमेशा बाद वाले कह सकते हैं या पास वाले SUBJECT के अनुसार VERB का हम प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें, टेंथ क्वेश्चन हमारा हाफ वे पे हम आ गए।
He is one of those few post colonial writer who believes that this task, या टास्क बजाय this talk बना ले बच्चों, टी ए एल के यहाँ पे, this talk about colonialism has gone too far and has turned into a clash. यहाँ क्या हो जाएगा? Has, has turned into a clash. Clash means टकराव, बाधा, अवरोध, ठीक है। तो he is one of those few post colonial writer. जैसे पढ़े बच्चों ना, आपके मन में एक चीज आ जानी चाहिए कि वन ऑफ के साथ हमेशा प्लूरल काउंटेबल NOUN ही आएगा। तो अब अगर प्लूरल काउंटेबल NOUN आएगा वन ऑफ के साथ, तो क्या यहाँ ये पालन किया गया? He is one of those few post colonial, post colonial समझना ना, उपनिवेशवाद के बाद का जो समय है वो पोस्ट कॉलोनियल समय कहलाता है, एरा कहलाता है। तो पोस्ट कॉलोनियल राइटर, क्या राइटर यहाँ जो NOUN है वो प्लूरल है बच्चों? वन आपके बाद क्या आना चाहिए था? NOUN प्लूरल आना चाहिए था, नहीं है। तो सबसे पहले राइटर को क्या बना लेते हैं हम? राइटर्स बना लेते हैं। अब राइटर्स के लिए हमने क्या लिया है? हु। राइटर्स के लिए हमने क्या लिया? हु। तो रिलेटिव PRONOUN किसके अनुसार चलता है? अपने NOUN के अनुसार, एंटीसीडेंट के अनुसार। तो अगर वो अपने एंटीसीडेंट के अनुसार चलेगा तो उसी के हिसाब से VERB भी लेगा। तो क्या ये VERB है बच्चों? बिलीव्स। अब हम हु के सामने लिख दे रहे हैं बिलीव्स। अब देखें ये हु किसके लिए है? राइटर्स के लिए। और आपने हु के साथ क्या लगाया? बिलीव्स। तो ये SUBJECT VERB AGREEMENT को कहीं ना कहीं आप वायलेट कर रहे हैं, तोड़ रहे हैं इस रूल को आप। यहाँ बिलीव्स नहीं होगा, बिलीव होगा, प्लूरल। क्यों? क्योंकि हु प्लूरल लिया जाएगा। क्यों? क्योंकि किसके लिए लगाया आपने? राइटर्स के लिए, इसलिए यहाँ पर बिलीव हो जाएगा। यानी आपका ए पोर्शन क्या माना जाएगा? गलत माना जाएगा, जिसमें सबसे पहले वन ऑफ की वजह से राइटर्स बना लें और इस वजह से हु के साथ आपका क्या हो जाएगा? प्लूरल VERB हो जाएगा। चलिए इलेवेंथ क्वेश्चन पे आ गए हम लोग। 2 miles beyond that building was seen dozens of anti-social elements. अपनी कोशिश करें बच्चों, क्या गलत है यहां पे आप बताएं, क्या गलत हो सकता है यहां? क्या आपको लग रहा है यहां SUBJECT 2 माइल्स है बच्चों? नहीं। एक्चुअली जब भी आपको एडवर्ब ऑफ प्लेस जैसे हियर है ना, here, there, in, out, inside, outside, बहुत सारे जो कहां का जवाब दें, ये सब क्या होते हैं, एडवर्ब ऑफ प्लेसेस होते, ठीक है। तो जब भी एडवर्ब ऑफ प्लेस वाक्य के आरंभ में आ जाए, देखें two miles beyond that building, कहां, उस बिल्डिंग से दो मील परे, यानी पूरा क्या हो गया आपका, एडवर्ब ऑफ प्लेस। अगर ये एडवर्ब ऑफ प्लेस वाक्य के आरंभ में आया तो यह कभी भी आपका क्या नहीं हो सकता है, SUBJECT नहीं हो सकता है। SUBJECT कहां होगी फिर, VERB के बाद। VERB के बाद क्या है बच्चों आपका, डजेंस है ना, ऑफ के पहले dozens, dozens of anti social elements, यानी dozens of anti social elements आपका वास्तविक SUBJECT है। अगर ये वास्तविक SUBJECT है, इस वास्तविक SUBJECT के साथ आपने लिया क्या है, वाज सेन, गलत है। इसके अनुसार क्या हो जाएगा यहां पे आपका, वर सेन हो जाएगा, ठीक है। ऐसे वाक्य करेंगे तब आप कंपटीशन में बेहतर कर पाएंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। वाक्य फिर से आप जरूर देखिएगा, दो बार, तीन बार, चार बार देखना पड़े तो भी देखें बच्चों। बहुत बार ऐसा होता है जहां हमें अगर कोई हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होता है, हम दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार पढ़ते हैं और हर अगली बार हम बेहतर कर लेते हैं। तो आप भी ऐसा कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। It is I who is to blame. बच्चों ध्यान रखिएगा, अगर एग्जाम में आपको इट इज मी दिया गया हो तो ट्रेडिशनल ग्रामर में ये गलत माना जाता, ठीक है, वो भी तब जब इसके बाद पूरी क्लास दी गई हो। लेकिन मैं क्यों आपको स्पोकन पढ़ाना चाह रहा हूं, यही सब बताने के लिए कहां पर किस तरीके से आप बोलें, इट्स मी बोलें या इट्स आई बोलें, क्या बोलें, ऐसे बहुत सारे सेंटेंसेस जो आप अपनी रूटीन लाइफ में क्या करते हैं, यूज करते हैं, प्रयोग करते हैं। तो चलिए बोले यहां क्या गलत है। It is I who is to blame, ये मैं हूं जिसे दोष दिया जाना है for this bad situation, means इस बुरी स्थिति के लिए, ठीक है। अब आप देखें बच्चों, इट इज आई तो सही ना, इट तो इज ही लेगा, आई के अनुसार एम तो लेगा नहीं आपका, तो इट इज आई सही। ये who is to blame adjective clause है, ठीक है। ये ADJECTIVE क्लास किसके लिए आएगी, NOUN के लिए, PRONOUN के लिए, आई के लिए। तो हु किसके लिए लगाया आपने, आई के लिए। अब अगर आपने हु आई के लिए लगाया तो आई के साथ इज कैसे ले लेंगे आप, तो यहां क्या होना चाहिए था, एम होना चाहिए था। समझ जाएंगे। ऐसे भी वाक्य इंपॉर्टेंट कई बार EXAMS में आपको दिए गए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, thirteenth question, every one of the films, यानी हर, मतलब उन फिल्मों में से हर एक जो फिल्म, वैसे ये एवरी वन सही पूछे तो ऐसे लिखना चाहिए था बच्चों, अलग अलग एवरी वन ऐसे, फिर भी उससे कोई फर्क नहीं बहुत है। Every one of the film show, यानी उन फिल्मों में से हर एक फिल्म, कौन सी फिल्म, फिल्म्स यू सजेस्टेड, जिस फिल्म्स को, जिन फिल्म्स को आपने सजेस्ट किया था। एक्चुअली यहां छिपा है बच्चों क्या, which you suggested, यानी जिन फिल्मों को आपने सुझाव दिया, तो एवरी वन ऑफ द, उन फिल्मों में से हर एक फिल्म आर होगा क्या? <clears throat> ये आर हो सकता है। ये आर किसके लिए है? ऑफ के पहले आए NOUN PRONOUN के लिए, एवरी वन के लिए। क्या एवरी, क्या ईच, क्या ईदर या नीदर? सामान्य अवस्था में कभी भी प्लूरल VERB ले सकते हैं, कभी नहीं ले सकते हैं। तो फिर एवरी वन के साथ आपने क्या गलत कर दिया है? आर ले लिया है। आर नहीं होगा बच्चों, क्या होगा यहां पर? इज हो जाएगा। तो उन फिल्म्स में से हर एक फिल्म जो है you suggested, जो आपने सुझाव दिया था, इज हो जाएगा। इज नॉट वर्थ सीइंग, वो देखने योग्य नहीं। वर्थ सीइंग मीन्स देखने योग्य नहीं है। ओके, आगे बढ़ते हैं बच्चों। फोर्टीन क्वेश्चन आपके सामने है। A computer virus works exactly, exactly क्या है? एडवर्ब ऑफ मैनर, तो VERB के बाद आया। यानी एक कंप्यूटर वायरस जो होता है वर्क्स एग्जैक्टली, ठीक वैसे ही काम करता है, लाइक जैसे द बायोलॉजिकल वैरायटी, जैसे बायोलॉजिकल वैरायटी उसका काम करती है वैसे वो कंप्यूटर वायरस भी काम करता है। विच जो इन्वेड आक्रमण करता है द ह्यूमन बॉडी, हमारे मनुष्य के शरीर पर। बच्चों ये विच किसके लिए आपने लगाया, किसके लिए है? विच आपने बायोलॉजिकल वैरायटी के लिए लगाया। ये बायोलॉजिकल वैरायटी क्या है? सिंगुलर SUBJECT. तो इसके लिए जब आपने विच लगाया तो विच भी क्या होगा? सिंगुलर SUBJECT के लिए लगा, लगेगा, सिंगुलर VERB लेगा। और आपने लिया क्या? इन्वेड, गलती से ले लिया आपने, प्लूरल ले लिया आपने, तो गलती सुधार लीजिए ना। बस इस इन्वेड में क्या जोड़ दीजिए? एस, अर्थात यहां इन्वेड नहीं होगा, क्या हो जाएगा? इन्वेड्स हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। फिफ्टींथ क्वेश्चन हमारे सामने है। इफ इट वर पॉसिबल, यदि ये संभव होता, टू गेट नियर, कि हम पास जा पाते, व्हेन जब, one of the volcanic eruptions, जब वो फूटने वाले लावों में से एक लावा, उन फूटने वाले लावों में से एक लावा टेक प्लेस, क्या हो रहा होता? फूट रहा होता, तो we would see a grand sight, तो हम एक शानदार दृश्य देख पाते। सबसे पहले बच्चों ये देख लें, आपके पहले वन है, यानी यही SUBJECT है। अब इस SUBJECT के पहले आप, SUBJECT के लिए आपने VERB क्या लिया? टेक, तो कभी नहीं होगा। अब ये टेक के स्थान पे क्या होना चाहिए था?
टेक्स, लेकिन चूंकि हम पास्ट की बात कर रहे हैं ना, ये इट के साथ वर सही है बच्चों, क्यों? क्योंकि हम एक काल्पनिक बात करें, यदि ऐसा हो पाता तो, तो जैसे होता है ना, if I were a king, if she were a bird, if he were a young again, तो ऐसी अवस्था में इट के साथ वर सही है बच्चों, ठीक है। लेकिन यहां देखिए, ये चूंकि पास्ट की बात कर रहे हैं इसलिए वन के लिए टेक्स लेने के बजाय आप किसका प्रयोग कर लें, टुक का प्रयोग कर लें, बेहतर। टेक्स भी हो सकता है, टुक, लेकिन चूंकि हम पास्ट की घटना की बात कर रहे हैं इसलिए हम टुक ले लें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सिक्सटींथ क्वेश्चन आपके सामने आ गया। इन सिंगापुर, सिंगापुर में माय ब्रदर इन लॉ, मेरे जो brother in law, brother in law बच्चों दोनों तरफ से होता है। जैसे मेरी पत्नी के जो भाई होंगे वो मेरे लिए ब्रदर इन लॉ मीन्स मेरे साले कहलाएंगे, लेकिन वहां के लिए मेरी जो इन लॉज हैं वहां के लिए मैं उनका क्या कहलाऊंगा, मैं भी उनका ब्रदर इन लॉ कहलाऊंगा। यानी मेरे जो साले हैं उनका मैं क्या कहलाऊंगा, ब्रदर इन लॉ कहलाऊंगा। मेरे जो, मेरी पत्नी के जो पिता हैं वो मेरे फादर इन लॉ हैं, तो मेरी पत्नी के लिए मेरे पिता भी क्या होंगे, फादर इन लॉ हो जाएंगे। ऐसे ये संबंध होते हैं, ठीक है। तो इन सिंगापुर, सिंगापुर में माय ब्रदर इन लॉ, मेरे जो साले हैं, विद his wife, अपनी पत्नी के साथ, वर प्रेजेंट, उपस्थित थे, एट द फंक्शन, उस फंक्शन में, ठीक है। बोले क्या गलत है बच्चों, आप ध्यान में, बहुत सारे बच्चे पूछते हैं सर ससुराल के मीनिंग क्या होती है, ठीक है बच्चों याद कर लें, ये होती है in laws house, in laws house में ससुराल। इन लॉज क्यों? क्योंकि मेरे लिए मेरी ससुराल के सब लोग किस में आएंगे, इन लॉ में आएंगे। Brother in law, sister in law, father in law, mother in law, ऐसे आएंगे बच्चों, ठीक है। तो in Singapore my brother in law, मेरे जो साले थे, विद his wife, with देखा आपने ना, जब आपने विद देखा तुरंत ये मान लें अब इसके बाद क्या है ये मायने नहीं रखता है, जो इसके पहले है वो हमारा वास्तविक SUBJECT है। तो ब्रदर इन लॉ तो सिंगुलर है, लेकिन आपने फिर से गलती कर दी बच्चों, वर ले लिया। क्या होगा वर के बजाय यहां पर क्या हो जाएगा, वाज हो जाएगा। समझ जाएंगे। चलिए बच्चों, ये सा-, आसान क्वेश्चंस होने चाहिए आपके लिए और कर लेंगे आप, जहां दिक्कतें हो जरूर शेयर करिएगा। Shingles are a disease, shingles एक ऐसी बीमारी है इन विच, जिसमें a person develops lots of inflamed spots, जिसमें होता क्या है, एक आदमी के सिर पे बहुत सारे इन्फ्लेम्ड स्पॉट्स बन जाते हैं, मीन्स चकत्ते पड़ जाते हैं, अर्थात सूजन आ जाती है वहां पे, ठीक है। क्या गलत है बच्चों, ये शिंगल्स आर तो सही होना चाहिए ना, यानी अगर ये सही होना चाहिए तो फिर मम्स के साथ भी ऐसा होना चाहिए, फिर मेजर्स के साथ भी ऐसा होना चाहिए, फिर रेबीज के साथ भी ऐसा होना चाहिए, फिर रिकेट्स के साथ भी ऐसा होना चाहिए, फिर आर्थराइटिस के साथ भी ऐसा होना चाहिए, फिर जिंजिवाइटिस के साथ भी ऐसा होना चाहिए, फिर सिंगल्स के साथ तो आप करी, करना ही चाह रहे हैं, फिर न्यूज़ के साथ भी ऐसा होना चाहिए, फिर समन्स के साथ भी ऐसा होना चाहिए। और भी जितने सब्जेक्ट्स हैं, physics, civics, politics, economics, mathematics, arithmetics, phonetics, ethics, poetics, rhetorics, electronics, mechanics, the Nav Bharat Times, the Times of India, the United States of America, the United Arab Emirates, और भी द गुन्नार मिर्डल की Gulliver's Travels, the Arabian Nights, इन सब के साथ प्लूरल होना चाहिए। लेकिन नहीं, आपने पढ़ा है बहुत सारे खेल ऐसे हैं जैसे बिलियर्ड्स है, चेस है आपका, जिम्नास्टिक्स है, एथलेटिक्स है, डार्ट्स है, ड्रॉट्स है, बहुत सारे ऐसे व्हाट बीमारियाँ हैं, शिंगल्स है जो मैंने लिखे हैं सारे, शिंगल्स है, मम्स है, मेजल्स है, रेबीज है, रिकेट्स है, अर्थराइटिस है, जिंजिवाइटिस है, बहुत सारे देशों के नाम ऐसे जैसे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स है, बहुत सारे NEWSPAPERS ऐसे हैं, नव भारत टाइम्स है, TIMES OF INDIA है, हिंदुस्तान टाइम्स है, कुछ किताबों के नाम हैं, गुलिवर्स ट्रेवल्स है, अरबियन नाइट्स है, ये सारे देखने में प्लूरल हैं लेकिन इनका यूज क्या होगा, सिंगुलर। तो सिंगुलर है तो आर कैसे लेंगे सिंगल्स के साथ, ये एक बीमारी है ना और डिजीज, तो फिर यहाँ क्या हो जाएगा, इज हो जाएगा, शिंगल्स इज अ डिजीज हो जाएगा। समझ में आया बच्चों? ये सारे शब्द जो मैंने बोले या लिखे आप तैयार कर लें जरूर। थर्ड लास्ट क्वेश्चन आपके सामने है, along the northern frontier of India is, यानी ये हमारा along the northern frontier of India शुरू में आ गया, लेकिन अगर आप इसे बच्चों SUBJECT के रूप में मानेंगे ना तो गलत हो जाएगा। या अलोंग में इसके साथ नहीं है, केवल अलोंग हो, इस अलोंग में किनारे होता है, जैसे they were walking along the river, वो नदी के किनारे किनारे टहल रहे। लेकिन अगर अलोंग के साथ आप विद लेते हैं, इस अलोंग विद के की मीनिंग के साथ होती है बच्चों, यहाँ अलोंग विद नहीं है, अर्थात ये यहाँ SUBJECT को नहीं जोड़ रहा है। Along the northern frontier of India, यानी इंडिया का जो नॉर्दर्न फ्रंटियर है, यानी जो उत्तरी फ्रंटियर है, सीमा है, उसके किनारे, उसके किनारे क्या इज सीन देखा जाता है। क्या देखा जाता है?
The beautiful and mighty Himalayas, यानी वो सुंदर और शक्तिशाली हिमालयाज। ये along the northern frontier of India किसका जवाब है? कहां देखा जाता है? यहां देखा जाता है। ये पूरा इन्वर्जन के रूप में वाक्य के आरंभ में आ गया, एडवर्ब हो गया। अगर ये एडवर्ब है तो SUBJECT कैसे हो जाएगा? SUBJECT क्या है बच्चों? इन्वर्जन के कारण SUBJECT ये है आपका, the beautiful and mighty Himalayas. अगर आपके मन में आ रहा हो सर ये कैसे हो जा रहा है, देखें ये वाक्य देखें, हियर कम्स रमेश। ये हियर एडवर्ब ऑफ प्लेस है ना, जैसे वाक्य के आरंभ में आया इन्वर्जन हो गया। जो बच्चे इन्वर्जन न जानते हो न समझते हो वो मेरा प्लेलिस्ट में जाएंगे, वहां पे ग्रामर के सेक्शन में इन्वर्जन का चैप्टर मिलेगा जहां से आप बेहतर समझ सकते हैं। हियर कम्स रमेश, ये कम्स किसके अनुसार होगा? रमेश के अनुसार होगा, न कि हियर के अनुसार। और देखें बच्चों, under the trees were lying a woman. Under the trees की मीनिंग क्या है? पेड़ के नीचे। पेड़ के नीचे तो कहां? पेड़ के नीचे। तो फिर इसका मतलब ये क्या हो गया? एडवर्ब ऑफ प्लेस हो गया। जब एडवर्ब ऑफ प्लेस वाक्य के आरंभ में आए ना तो फिर फुल इन्वर्जन होगा। फुल इन्वर्जन में क्या होगा? VERB पहले आ जाएगी। देखिए पहले आई है, वर लाइंग, सो रही थी, और SUBJECT VERB के बाद जाएगा। देखिए और वुमन लास्ट में गया। कौन सो रही थी? एक औरत। अब क्या ये वाक्य सही होगा बच्चों? जब SUBJECT अ वुमन है तो फिर आप वर कैसे ले सकते हैं? वर के स्थान पे क्या होना चाहिए था? वाज। आप इसे चाहें तो उल्टा लिख लें बच्चों तो समझ जाएंगे आप कैसे। A woman was lying under the trees, ऐसे समझ जाए। वैसे ही ये along the northern frontier of India ये एडवर्ब ऑफ प्लेस है, तो इज सीन किसके अनुसार आएगा? जो इसके बाद SUBJECT है। क्या SUBJECT होगा? The beautiful and mighty Himalayas. तो अगर हिमालयाज है तो इस कैसे ले रहे हैं आप? इसके बजाय क्या हो जाएगा यहां पर? आर हो जाए। कम समझे हो, मेरा इन्वर्जन का चैप्टर जरूर देखिएगा, इसी प्लेलिस्ट में यूट्यूब पे आपको मिल जाएगा। नाइनटीन्थ क्वेश्चन पे हम लोग आ गए। Many a boy have not done their homework properly. कई सारे बच्चों ने अपना होमवर्क ठीक से नहीं किया है, ठीक है। हैव नॉट डन तो सही यहां पे है, देयर भी सही होना चाहिए, लेकिन आपको जो समझना है वो ये समझना है बच्चों, केवल मेनी है तो इसके साथ प्लूरल काउंटेबल NOUN लें और प्लूरल VERB भी ले लें, लेकिन जैसे ही आप मेनी ए देखें, जैसे ही मेनी ए देखें तो इसके साथ सिंगुलर काउंटेबल NOUN आ जाएगा और VERB भी क्या हो जाएगी बच्चों, सिंगुलर हो जाएगी। इवन PRONOUN अगर है तो वो भी क्या हो जाएगा, सिंगुलर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहां फॉलो किया गया कि नहीं। मेनी ए है ना, तो बॉय ये तो सही हो गया एकदम सौ परसेंट, हंड्रेड परसेंट।
अब ये हैव नॉट डन, अगर आप मैंने एक बात बॉय ले रहे हैं तो फिर VERB भी क्या होनी चाहिए आपकी, सिंगुलर है क्या, नहीं है। तो सबसे पहले हैव को क्या बना लें, has. Has not done their, तो NOUN भी प्लूरल लिया गया, गलत किया गया। जब बॉय है तो देयर के स्थान पे क्या होना चाहिए था, हिज होना चाहिए। और चूँकि एक ही सेक्शन में इसलिए आपकी कोई दिक्कत नहीं, बी में ही सारी गलतियाँ हैं, कोई दिक्कत नहीं। मेनी अ बॉय, ये तो सही है, has not done his homework properly हो जाएगा। ये रूल जरूर तैयार करिएगा, काम आएगा आपके। और ये लास्ट क्वेश्चन है बच्चों आपका, there is only one of his novels that are interesting. सोचें आप क्या गलत है यहां पे। ये दैट रिलेटिव PRONOUN है, रिलेटिव PRONOUN नॉर्मली किसके अनुसार लगता है, अपने एंटीसीडेंट के अनुसार। इसके अनुसार क्या लिया है आपने, आर लिया है, तो आपके अनुसार सही होना चाहिए। लेकिन आप ध्यान से मेरा रूल देखें, अगर आपके पास वन ऑफ द है और इसके बाद कोई आपने प्लूरल काउंटेबल NOUN लिया है और इस प्लूरल काउंटेबल NOUN के लिए आपने दैट या हु या विच लिया है, तो ये हमेशा क्या लेंगे बच्चों, प्लूरल VERB लेंगे। क्यों ऐसा करेंगे? क्योंकि ये दैट, विच या हु किसके लिए आप ले रहे हैं, एक प्लूरल काउंटेबल NOUN के लिए ले रहे हैं। जैसे आपने कहा, जैसे यहां मैं लिख दे रहा हूं, one of the boys who is, गलत है। क्यों? ये हु किसके लिए लिया आपने, बॉयज के लिए, इसलिए इसके स्थान पे क्या हो जाएगा, आर। ठीक है, लेकिन ये भी रूल इसी के साथ याद रखें आप, ये कि अगर वो वन ऑफ के बजाय, एक मिनट बच्चों, एक मिनट बस, अगर वो वन ऑफ के बजाय only one of, only one of plus plural countable noun हो प्लस दैट हो। अब यहां बच्चों हु या दैट आप लिखिएगा ही नहीं, क्यों? क्योंकि जैसे वनली लग जाएगा ना तो रिलेटिव PRONOUN के रूप में आप हु या विच नहीं ले सकते हैं, केवल दैट लेंगे। संजोग से यहां दैट लगा है ना, तो दैट लेंगे। और सबसे बड़ी खासियत कि अब आप भले यहां प्लूरल NOUN आ रहा है, प्लूरल काउंटेबल NOUN, लेकिन दैट के साथ आपकी VERB प्लूरल न होकर क्या हो जाएगी, सिंगुलर हो जाएगी। अच्छा रूल बच्चों, ये बहुत कम किताबों में आपको मिलेगा, मिलेगा बट कम किताबों में आपको मिलेगा। तो यहां देखें वनली वन है, है ना, तो only one of his novels, ये तो प्लूरल काउंटेबल NOUN है ना, ये सही है। दैट भी लिया गया, ये भी सही, हु या विच रहता तो गलत होता, लेकिन इसके साथ VERB की गलती आपने कर दी। आर कैसे होगा, जब वनली वन हो जाए तुरंत समझ जाए वो दैट सिंगुलर लेगा, और यही एक अवस्था है जहां रिलेटिव PRONOUN सिंगुलर हो जाता है, तो आर के स्थान पे क्या हो जाएगा, इज हो जाएगा। ठीक है बच्चों, ये मेरा SET 4 यानी लास्ट सेट आपका था SUBJECT VERB AGREEMENT पर, जो 80 क्वेश्चन, 80 क्वेश्चंस मैंने इसमें आपको कराए। संजोग से सभी 80 प्रश्न अलग-अलग तरीके के रूल्स पर आधारित हैं, तो इससे आपका रिवीजन जबरदस्त हो जाएगा, अच्छा रिवीजन आप कर लेंगे। ठीक है, जरूर करिएगा। जो बच्चे मेरा SUBJECT VERB AGREEMENT के रूल्स के जो सेगमेंट्स हैं न पढ़े हो वो जरूर देख लेंगे। प्लेलिस्ट में जाकर के VERB कॉन्सेप्ट्स के नाम पर प्लेलिस्ट में आप मिल जाएगा वीडियोस में, वहां से आप पढ़ सकते हैं। और फिर ये एक्सरसाइज फिर से करेंगे तो आपके लिए बहुत बढ़िया होगा। और subject verb subject verb agreement सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन होता है, जरूर तैयार कर लीजिएगा। इसके अलावा अपनी राय जरूर आप दीजिएगा कि क्या वो स्पोकन क्लास मेरी विद ग्रामर, विद ट्रांसलेशन और विद चैटिंग फार्मूला, यानी चैटिंग पर किस तरीके के हम सेंटेंसेज यूज करें, इनके साथ क्लास आपकी चलाई जाए 7 बजे से, आपके लिए बेनिफिशियल होगा कि नहीं होगा जरूर बताएं। और शाम को 5 बजे से दिलशेर की, दिलशेर सर की क्लास चल रही है, वो जरूर ज्वाइन करें। जो भी बच्चे UPSI, LEKHPALI या किसी भी ONE DAY EXAMS की प्रिपरेशन कर रहे हो जिसमें MATHS हो, वो बेसिक से MATHS पढ़ाया जा रहा है शुरू से बिल्कुल, वो आपके हमेशा काम आएगा। और सुबह 9 बजे से EDITORIAL मेरा भी ज्वाइन कर ले, क्योंकि ये एक ऐसी चीज है जो हर एक विपदा का समाधान है। अगर बच्चा EDITORIAL रेगुलर पढ़ता है, शुरू में दिक्कतें होंगी पर रेगुलर पढ़ता है धीरे धीरे मेरे जैसे किसी टीचर से, तो निश्चित ही इसका आपको फायदा मिलेगा, जहां आपकी वर्ड पावर, ग्रामर का स्ट्रक्चर सब कुछ आसान हो जाएगा। ठीक है, तो मिलते हैं आपसे कब, कल सुबह 9 बजे, जहां पर आपको मैं अपना EDITORIAL का ट्वेंटी फर्स्ट सेशन लेकर के आपके सामने उपस्थित रहूंगा। ठीक है, तब तक के लिए अलविदा। Have a nice day, thank you.